हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत बढ़िया और मज़े में होंगे। आज हम फ्रेंड्स दो कटोरी गेहूं के आटे से बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता बना के तैयार करेंगे। इसको फ्रेंड्स अगर आपने एक बार खा लिया ब्रेकफास्ट में तो दिन भर आपको कुछ भी खाने की ज़रूरत महसूस नहीं होगी।
अगर आप फ्रेंड्स वेट लॉस भी कर रहे हैं तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। ये सिर्फ एक चम्मच तेल से बन करके तैयार होती है, साथ ही बहुत ही टेस्टी बनती है।
साथ ही एक मज़ेदार सी चटनी बना करके तैयार करेंगे जो इसके टेस्ट को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देती है।
ये नाश्ता हर उम्र के लोगों को बहुत ही पसंद आता है। तो चलिए फ्रेंड्स इसको बनाने की रेसिपी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे कॉर्न। कॉर्न खाने से हमें ज़्यादा देर तक भूख नहीं लगती है, तो इसलिए हम इसका इस्तेमाल हम आज नाश्ते में करेंगे। तो कॉर्न के इस तरह से दाने निकाल लेंगे, अच्छे से इसको हम वॉश कर लेंगे। फिर ग्राइंडिंग जार में डालेंगे सारे दानों को। साथ ही डालेंगे हम कुछ हरी मिर्च, जितना हमें इसको तीखा बनाना है। तो मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्च को इस तरह से कट कर लिया है। आधा इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा पानी डालेंगे, बिल्कुल दो चम्मच, और इस तरह से दरदरा पीस लेंगे। फ्रेंड्स इसको हम गेहूं के आटे से बनाएंगे तो दो कटोरी गेहूं का आटा एक बड़े से मिक्सिंग बाउल में डालेंगे।
साथ ही उसी कटोरी से हम डालेंगे एक कटोरी दही। फिर डालेंगे आधा चम्मच नमक या फिर स्वाद के अनुसार। एक चौथाई चम्मच इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच डालेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ। इन सबको अच्छे से आटे में मिला लेंगे और एक गिलास पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और एक इसका स्मूथ सा बैटर बना करके तैयार करेंगे लम्स फ्री। फिर इसके अंदर जो हमने कॉर्न दरदरा पीस के रखा था उसको डालेंगे। साथ ही डालेंगे प्याज बारीक कटा हुआ, मैंने यहाँ पे एक प्याज डाला है मीडियम साइज़ का। और इसके अंदर कोई भी वेजीज़ अगर आप ऐड करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कैरेट, बीन्स, कैप्सिकम। इन सबको बारीक काट करके इस टाइम पे ऐड कर दीजिए। अच्छा सा बैटर बना लेंगे, गीला नहीं करना है बैटर, बस ये ध्यान रखना है। फिर इसके अंदर डेढ़ चम्मच फ्रूट सॉल्ट डालेंगे, कोई भी फ्लेवर का। थोड़ा सा पानी डाल करके इनो को एक्टिवेट कर लेंगे। इस तरह से पूरे बैटर में अच्छे से मिला देंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी ध्यान से देख लीजिए फ्रेंड्स, इसको गीला नहीं करना है। इस तरह से जब हम चम्मच से गिरा के देखें तो थोड़ा-थोड़ा गिरना चाहिए। तो बैटर हमारा तैयार है। चलते हैं चटनी बनाते हैं। तो एक ग्राइंडिंग जार में एक मुट्ठी धनिया कट करके लेंगे, साथ ही लेंगे छः सात लहसुन की कलियाँ, तीन चार हरी मिर्च लेंगे इस तरह से कट करके, साथ ही लेंगे एक छोटा प्याज मीडियम साइज़ का, इसको हम बारीक कट कर लेंगे। साथ ही लेंगे चार बड़े चम्मच रोस्टेड पीनट, इसका हमने छिलका निकाल लिया है। आधा चम्मच नमक लेंगे, आधा नींबू का रस लेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको हम बढ़िया से पीस लेंगे। चटनी हमारी बन करके तैयार है। अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सारी चटनी निकालने के बाद जार में थोड़ी चटनी रह जाती है तो थोड़ा सा पानी डाल के उसको हम मिक्स करके चटनी में डाल देंगे और चटनी की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे जितनी हमें गाढ़ी या पतली चटनी चाहिए। तो चटनी हमारी तैयार है। इस चटनी को आप अगर पराठा बनाते हैं तो उसके साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपना नाश्ता बनाते हैं। अब हम गैस पर अप्पे का पैन चढ़ाएंगे, उसको हल्का सा ग्रीस कर लेंगे ऑयल से।
गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। सारे मोल्ड को ग्रीस कर लेंगे और हर मोल्ड में डेढ़ डेढ़ चम्मच हम बैटर को डालेंगे।
मोल्ड को हमें पूरा ऊपर तक भरना है, सारे मोल्ड को इसी तरह से भर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स नीचे से इसका कलर बहुत जल्दी चेंज होने लगता है, तो हम इसमें हल्का सा ऑयल डाल करके इसको पलट लेंगे। एक मिनट के अंदर ही हमें इसको पलट लेना है। अब हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सिकने देंगे ताकि ये अंदर से भी पक जाए। अंदर से ये कच्चा नहीं रहना चाहिए। हल्का हल्का ऑयल से इसको ग्रीस करते रहेंगे, ऊपर से ऑयल लगाते रहेंगे और अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक इसको हम लो फ्लेम पर पकने देंगे। इसको पकने में छः से सात मिनट का समय लगता है, इसको अच्छे से पकने दीजिए। अब हमारे नाश्ते बन करके तैयार हैं, इसको हम निकाल लेंगे और चटनी के साथ इसको सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही टेस्टी बनती है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई होगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।